पूर्व प्रत्याशी विधान सभाशेत्र बिस्वा अपचाल कौशर के नैत्रेतों में साइकल रैली निकाल कर समाजवादी सरकार बनाने की अपेर की अटरिया चोराहे से चलकर रैली गढ़ी करोंदी निवादा 86 उसरी रूढ़ा सरोरा कला होती हुए सिकलिनिया चोराहा पहुँची यहाँ पर रैली का समापन हुआ रैली का जगे जगे स्वागत किया गया कारकरताओं ने जवरान सपा की नीतियां गिनाई रैली में ब्लोक अध्यक्षि कसमंडा अनल कुमार यादो बीडीसी महेंदर प्रताप सिंग रिसुतिवारी सूरस सिंग कम्रेस यादो रमाशंकर यादो, प्रकाश यादो लुक्मान खां, रखीब खां, फुर्खान सहित तमाम कारकरता शामिल हुए साइकल यात्रा निकालने के पीछे क्या मकसद रहा इस पर आइंडिया के एक कसमंडा समवादा था सत्य प्रकाश नेपूर्व प्रत्याशी अब जाल कौशर से बात की आप भी सुने, वो क्या बोले बश्मंडा बला Umay가 निकालने के पी ज ूंस wrench को दंग हो से जनाम को पीछे जो प्रत्याय बॉल खतवादा साइकल अलब निकालने के पीछे साइकलने क्याम हिए बताने के साथ जनता में जो हमने उच्साह देखा हूं जनता बिल्कुल तैयार बैठी है बस वह वीवी पैड मसीन चाह रही है वह चाह रही है कि सामने उसके मशीन आए साइकिल का बटन उसको दिकाई दे और दबाते और उत्तर प्रदेश के अंदर अखिलेश रादाव जी को वो मुख्रमंत्री बनाती है बिल्कुल तयार बैटिए जाए आपके मुक्तमंत्री अकलेश रादा जी ने नए साल पर एक उखला किये हैं कि हमारी सरकार बनेगी तो 300 उनित किसानों को बिल्गी देगे और यह किसी से किसी की आवारा गौबन सार दोरा हक्तिया होती है तो उसको पांचलाथ रुपए दे करके मानि मुलायम सिंह आदो जी जो कहते हैं वो करते हैं कि कषरी करनी में कोई अंतर नहीं है उन्होंने 300 उनिट बिल्गी देने का बात किया है कि किसानों को बिल्गी देंगे और उसके साथ दिनों ने यह भी कहा है कि घरेलू बिल्गी तीन सो युनिट हमलों जी लाएं और इसका सब्सक्राइब हो सकता है हमें एक इंस सेवा के लिए ही हम समधी पार्टी में है और चुना हम लड़े थे और इंशालला हम फिर लड़ेंगे और जीतेंगे सरकार भी हमारी बनेगी और सरकार बनेगे अखिलिश्ची मुख्यमंत्री अगर बनेगे वही बनेगे ही मुख्यमंत्री क्योंकि जनता का उत्सा और जनता जिस तरह से उमल के सामने आ रही है आज रुपिया भी मुझसे नहीं लिया है और इससे पहले जो भारती अंदा पार्टी ने रैली की थी यहां के इस्थानी विधायक ने तीन तीन सोर रुपए पेट्रोल देने का काम किया था और दोसोर रुपए उन्होंने और दिया था यहां कि चीनी मिल बंद पड़ी है और शायद आपको याद होगा कि 2012 के चुना में जब मानि अखिलेश यादो जी रत लेकर के आये थे उस वक्त वो प्रदेश अधे और कमलापूर कस्मंडा जो यह कमलापूर है उस बाग में आये थे उस रत में मैं भी सवार था और मानि अ लेकिन इसको चालू कराएंगे और उन्होंने प्रयास भी किया लेकिन कुछ कोट में मामला इस तरह से फसा हुआ था इस तरह से नहीं यह सुलच पाया है और हम अकर इस बार हमको मौका मिलता है इस चेत्र ने हम जंता ने हमको मौका दिया और अखिलेश यादो जी हमारे म कड़ा बता रहे हैं आप यकीन मानिए कि गन्ना फैक्त्री पूरी हमारी 100% कोशिश रहेगी यह चालू हो और 36,000 नहीं बलकि जितने इस चेत्र के लोग है और इस चेत्र के अलावा लोग है वो अब गन्ना इस फैक्त्री में लाएं और उनका विकास हो और इस चेत्र का खबर आपकी नजर हमारी देखते रहे है आई इंडिया